Hello दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज बात करने वाला हूं ग्रो ऐप के बारे में। ग्रो ऐप में एक नया फीचर आया है जिसके बारे में मैंने ऑलरेडी बना करके आपको दे दी है, जो कि है लोन वाला फीचर। तो अगर आपको अप्लाई करना है तो आप कर सकते हैं। किस तरह से करेंगे स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। वीडियो पर एक बार देखें तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब। यहाँ पर स्क्रीन देखिए, आपको बता दूं कि जो लोन ऑफर है वो आपको होम पेज पर नीचे यहाँ पे आप देख रहे होंगे, वहाँ पर आपको लोन ऑफर दिख रहा होगा। मुझे वहाँ पे प्री अप्रूव्ड अस्सी हज़ार का लोन ऑफर वहाँ पे देखने को मिल रहा है। नो पेपर वर्क, कोई पेपर वर्क वगैरह नहीं होगा। जीरो क्लोजर चार्जेस जो है वो होने वाला है। यानी कि अगर मान लीजिए आप लोन लेते हैं और उसके बाद आप उसको रीपेमेंट करना चाहते हैं या क्लोज करना चाहते हैं तो आपको वहाँ पे कोई भी जो चार्जेस है वो देखने को नहीं मिलेगी। जो कि अदर ऐप्स की बात करें तो वहाँ पर एक दो परसेंट, तीन परसेंट, ढाई परसेंट जो क्लोजर चार्जेस है वो लिया जाता है। तो वो आपको वहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा कि आपका वहाँ पे कोई चार्जेस वगैरह देखने को मिले जब आप क्लोजर करेंगे, यानी कि क्लोज करेंगे, फोर्स क्लोज आप कह सकते हैं। तो वहाँ पे देखिए इस तरह से ऑफर आपको देखने को मिल जाएगा, लोन वाला सेक्शन आपको देखने को मिल जाएगा। और एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा, पहले मुझे लोन ऑफर वहाँ पे दिख रहा था तो मैंने अप्लाई नहीं किया था। तो वहाँ पर देखिए अप टू दस लाख तक का लोन ऑफर मिल सकता है, लेकिन वहाँ पर मैंने जो अप्लाई नहीं किया लोन, उसकी वजह से वहाँ पे लिखा हुआ है कि your pre approved loan offer has been expired. यानी कि अगर आपको रिक्वायरमेंट है और आप लेना चाहते हैं और वहाँ पे आपको ऑफर दिख रहा है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, और अगर अप्लाई नहीं करते हैं तो आपका जो ऑफर है वो एक्सपायर हो जाता है। जो कि यहाँ पे लिखा है we are working on creating a exclusive offer for you very soon. तो इस तरह से करके आ गया। और फिर जब मैंने अस्सी हज़ार का देखा था वो यहाँ पे आप देख रहे हैं, उसके बाद मैंने अप्लाई नहीं किया था तो वहाँ पे जो प्री अप्रूव्ड लोन ऑफर था वो एक्सपायर हो गया था। लेकिन कुछ दिन बाद मैं देख रहा हूँ कि वहाँ पे दोबारा से अस्सी हज़ार का जो ऑफर है वो मुझे देखने को मिल गया। तो उसके बाद गेट स्टार्ट पे आप क्लिक, क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद देखिए मिनिमम अमाउंट आपको यहाँ से मुझे फ़िलहाल इतना दिख रहा है कि पचास हज़ार जो लोन अमाउंट है वो लेना ही पड़ेगा और उसके बाद ही मैं इसको कंटिन्यू कर पाऊंगा। तो मैंने वहाँ पे पचास हज़ार रुपये डाल दिए हैं। उसके बाद वहाँ पे मुझे तीन ऑफ़र दिख रहा है, जो कि चार मंथ का है, चौदह मंथ का है और चौबीस मंथ का मुझे ऑफ़र देखने को ये मिल रहा है। ईएमआई डिटेल्स की अगर मैं बात करूँ वहाँ पर तो देखिए वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कि ईएमआई जो अमाउंट है वो तेरह हज़ार चार सौ बयासी, यहाँ पे मैं जो चार महीने वाला है वो शायद मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूँ करके। और एनुअल इंटरेस्ट रेट जो मुझे यहाँ पे मिल रहा है वो है twenty five point forty nine percent. Total interest मुझे यहाँ पे सत्ताईस सौ आठ रुपये पे करना पड़ेगा। प्रोसेसिंग फ़ीस जो है मेरी ग्यारह सौ अस्सी रुपये लग रही है। जो अमाउंट है इसको आप कैलकुलेट कर लेना कि कितना चार्जेस और ये सब लग रहा है, टोटल इंटरेस्ट कितना जा रहा है एक बार। बाकी इंटरेस्ट रेट की बात करूँ तो पच्चीस परसेंट पे यहाँ पे मिल रहा है मुझे, पच्चीस पॉइंट लगभग साढ़े पच्चीस कह सकते हैं। प्रोसेसिंग फीस यहाँ पे पचास हज़ार पे लग रही है ग्यारह सौ अस्सी रुपये।
और उसके बाद देखिए विड्रॉल डेट जो है वो तीन अप्रैल को दिखाया है यहाँ पे, और first EMI last EMI date वो सब यहाँ पे आपको मेंशन हो जाएगा। लोन का अमाउंट जो है वो तीन मंथ चौबीस डेज का मैं ले रहा हूँ, यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा। रीपेमेंट शेड्यूल पे आप क्लिक करेंगे तो वहाँ पे और भी डिटेल आपको देखने को मिल जाएगी। उसके बाद आप यहाँ पे आपको जैसे ही जो लोन है वो अगर आपको लेना है तो सेलेक्ट बैंक आपको करना है और ऑटो पे वहाँ पे करना है, यानी कि आपको किस अकाउंट में आपका पैसा चाहिए और उसके बाद जो ऑटो पे है वो किस अकाउंट से आपको करना है। जहाँ तक मुझे लगता है जो ग्रो ऐप में आपने अगर ट्रेडिंग या फिर एसआईपी वगैरह कर रखी है और वहाँ पे आपने जो अकाउंट पहले से ही ऐड कर रखा है, मुझे लगता है अगर आप उससे करते हैं तो आपका जो ऑटो पेमेंट है वहीं से होगा और उसी अकाउंट में आपको जो अमाउंट है यहाँ पर वो आपको रिसीव होने वाला है। अब आपको एक चीज़ और बता दूं कि यहाँ पर जो कैलकुलेशन वगैरह आप देख रहे हैं उसमें आपको जो प्रोसेसिंग फीस है लग रही है, हो सकता है कि वो अमाउंट में से माइनस होकर के आपको रिसीव होने वाली है। उसके बाद जैसे कि अगर मैं यहाँ पे पचास हज़ार रुपये का अमाउंट अप्लाई कर रहा हूँ तो उसमें से ही प्रोसेसिंग फ़ीस जो है ग्यारह सौ अस्सी रुपये वो देखने को मिल जाएगा कि वहाँ पे माइनस हो गया है और बाकी का जो अमाउंट है ग्यारह सौ अस्सी माइनस होने के बाद आपके उसी अकाउंट में आ जाएगा जो आपने ऐड किया होगा और ऑटो पेमेंट के लिए सेलेक्ट किया होगा। फिर उसके बाद जो आपकी ड्यू डेट होगी उस डेट को आपको उतना अमाउंट रखना है ताकि आपका जो अमाउंट है वो ईएमआई के रूप में या यूँ कह लीजिए कि ईएमआई की तरह कटता रहे और आपका ओवरड्यू चार्जेस वगैरह कुछ ना लगे। तो दोस्तों इस तरह से आप अप्लाई कर सकते हैं ग्रो ऐप में लोन को, और अगर आपको ऑफर देखने को मिल रहा है तो आप ज़रूर अप्लाई कर सकते हैं, और अगर आपको रिक्वायरमेंट नहीं है तो इच्छा आपकी है, रिक्वायरमेंट नहीं है तो आप क्यों ही लोन लेंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही। कुछ सवाल है या मेरे से कुछ रह गया है इस टॉपिक से रिलेटेड तो आप डिटेल में कमेंट कर दीजिए ताकि मुझे पता चले, लोगों को भी पता चले। मिलते हैं अगली वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही। आप अगर क्रेडिट कार्ड लेना चाहते हैं या सोच रहे हैं तो इंस्टेंट अप्रूवल लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा डिफरेंट बैंक के क्रेडिट कार्ड के, तो वो जा करके आप अप्लाई कर सकते हैं। At the rate Sharda Times नाम से Instagram अकाउंट है, वहाँ पर आ सकते हैं, वहाँ पर आपसे बातचीत हो सकती है। कुछ शेयर करना है या पूछना है तो आप पूछ सकते हैं। Sharda Times ब्लॉग्स के नाम से एक यूट्यूब चैनल और है जहाँ पे आपको ब्लॉग देखने को मिल जाता है, तो वो चैनल भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।